कभी कभार आप किसी और के घर पे जाते हो, उनके dog दिखते हो तो काफ़ी ज़्यादा बेहतरीन, स्मार्ट और काफ़ी ज़्यादा होशियार होते हैं। आप देखोगे कि उनके dog और आपके dog में काफ़ी ज़्यादा डिफरेंट है। उनके dog काफ़ी ज़्यादा डिसिप्लिन में रहता है और कुछ ना कुछ नई एक्टिविटी करता है, कुछ काफ़ी ज़्यादा होशियार होता है, तो आप उसकी तारीफ़ करते नहीं थकते। आप देखोगे कि Youtube पे भी बहुत सारे ऐसे dog देखेंगे कि काफ़ी ज़्यादा स्मार्ट होते हैं। तो आप अपने dog को इस तरह से किस तरह से स्मार्ट बना सकते हैं, तो कुछ पाँच तरीके मैं आपको बताने वाला हूँ। अगर आप इनको फॉलो करते हैं तो आपका dog काफ़ी ज़्यादा बेहतरीन, होशियार और स्मार्ट टाइप का बनेगा, जिसके कारण कोई भी अगर आपके घर में आता है तो आपके dog की ज़रूर से एक बार तारीफ तो करेगा। तो वीडियो को लास्ट तक जरूर से देखना, नए चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया सब्सक्राइब जरूर से करना और वीडियो को लाइक जरूर से करना। तो चलिए शुरू करते हैं। सबसे जो पहला पॉइंट आता है वो है कि डिसिप्लिन। डिसिप्लिन हमेशा अपने dog को ज़रूर से आप दीजिएगा। डिसिप्लिन में आपको चार पांच पॉइंट याद रखने हैं कि खाना खाना खाने का डिसिप्लिन आपको ज़रूर से रखना है कि dog कहाँ पे खाना खाता है, उसकी एक ही जगह होनी चाहिए, बाउल में ही खाना खाना चाहिए। कभी कभार अगर आप प्लेट लेके या फिर कुछ लेके बैठे हो उसमें मुंह नहीं उसको डालना चाहिए। ये सब कुछ आपको उसको पहले से सिखाना है। ये जो मैं पांच पॉइंट बताने वाला हूँ एकदम से लागू नहीं होंगे कि आप बोलोगे आज मैंने अप्लाई किया और कल ही हमारा dog जो है काफ़ी ज़्यादा अच्छा बन जाएगा। इसमें थोड़ा बहुत टाइम लगेगा और सब्र और पेशेंस की ज़रूरत होती है, और ख़ास करके अपने dog को जो काफ़ी ज़्यादा आपको आराम से सिखाना पड़ सकता है। तो खाना और दूसरा सोना, कहीं भी dog नहीं सोना चाहिए, कभी भी बेड पे आ गया कभी भी ये नहीं चाहिए, उसकी जगह होनी चाहिए। कभी सोफे पे बैठता है तो अच्छे से बैठना चाहिए। और जो तीसरा आता है वो है पोटी। कभी भी घर पे टॉयलेट या फिर पोटी आपको dog नहीं करना चाहिए। अगर कुछ उसको आता है तो उसका टाइम एक शेड्यूल पक्का कीजिएगा कि खाना खाने के बाद आधे घंटे बाद उसको ले जाना है या फिर खाना खाने के तुरंत बाद उसको ले जाना है। तो उसका सुबह शाम और दोपहर का जो है टाइमिंग आप ज़रूर से आपको रखना है। तीसरा जो है कि कभी पानी आपका dog कभी पीता है तो कभी घर में बकेट रखी है या फिर कुछ रखी है तो उसमें मुंह नहीं डालना चाहिए। या सब कुछ अगर आप डिसिप्लिन में आपके dog को रखते हो तो आप देखोगे कि आपका dog कोई भी आएगा तो ज़रूर से एक बार तारीफ करेगा कि आपका dog काफ़ी ज़्यादा अच्छा है, डिसिप्लिन में है, आपकी बात सुनता है, सब कुछ करता है। तो दूसरा जो पॉइंट आता है वो इसी के ऊपर आता है, वो है कि ट्रेनिंग। ट्रेनिंग में क्या होता है कि आप अपने dog को काफ़ी ज़्यादा नई नई चीज़ें सिखा सकते हो। उसको सीट, सेकेंड, अप, डाउन और कुछ ना कुछ आपको उसको ज़रूर से सिखाना है। जिसके कारण क्या होता है कि घर में अगर कुछ भी मेहमान आते हैं उसको आप कुछ कमांड देते हो तो आपका dog अच्छा खासा सुन लेता है और आपका जो है कभी कभार कभी सेकेंड कर दिया, सीट कर दिया, नमस्ते कर दिया, तो इससे काफ़ी ज़्यादा इंप्रेशन भी रहता है और आपका dog काफ़ी ज़्यादा स्मार्ट भी लगता है। नहीं तो आप देखोगे कि आपका कोई आपके घर में मेहमान आते हैं, आप बोलते चला उधर चला जा, उधर चला जा, dog तो सुनता भी नहीं है और कभी कभार किसी के सामने आपकी भी इंसल्ट हो जाती है। तो ऐसा नहीं होना चाहिए। इसके कारण आपको घर में कभी भी कोई मेहमान आने से पहले, चाहे छोटा आपका पपी है तभी से आपको उसको डिसिप्लिन में ट्रेनिंग सख्त देनी है। ट्रेनिंग में टाइम लगता है, सारी बातों में टाइम लगेगा। अगर आप सोचोगे कि मैं आज कर दूँ कल हो जाएगा, ऐसा नहीं होता। ट्रेनिंग में भी आपको थोड़ा बहुत टाइम देता है। कोई कोई dog काफ़ी ज़्यादा स्मार्ट होते हैं, जल्दी से सीख लेते हैं, इसलिए उसको बॉल लाना या फिर कभी कभार टॉय लेके आना, बाउल लेके आना, ये सब कुछ सिखा सकते हो। बाहर जाना है तो उसका बेल्ट वो खुद लेके आएगा, ऐसे सारे छोटी छोटी चीज़ें सिखा सकते हो, जिसके कारण इंप्रेशन भी काफ़ी ज़्यादा अच्छा रहेगा और आस पड़ोस में भी आप वो भी बोलेंगे कि आपका dog काफ़ी ज़्यादा होशियार स्मार्ट है।
तीसरा जो पॉइंट आता है वो है कि आपके dog के साथ काफ़ी ज़्यादा अटैचमेंट आपके फैमिली का होना चाहिए, कि जैसे कि वो मम्मी के पास अच्छे से जाता है, पापा को अच्छे से समझ लेता है, आपको अच्छे से समझ लेगा, आपका भाई कोई भी आता है उनका नाम अगर लेते हो तो dog उनके पास चला जाता है। ये सब कुछ आपका उसको सोशलाइज करने से होता है, इसलिए उनको ज़रूर से अपने फैमिली मेम्बर के साथ सोशलाइज कीजिएगा। बाहर अदर dog के साथ, आपके आस पड़ोस के साथ, जो छोटे बच्चे हो गए उनको कभी कभार dog बाहर करता है, ऐसा नहीं करना चाहिए, उनके ऊपर अटैक कर रहा है, ऐसा नहीं करना चाहिए। छोटे बच्चों के साथ उसको कैसा रहना चाहिए वो आपको उसको सिखाना है कि ऐसा नहीं करना चाहिए। थोड़ा बहुत आपको डिसिप्लिन में उसको सिखा सकते हैं, जिसके कारण आपका dog काफ़ी ज़्यादा स्मार्ट और अच्छा देखने को मिलेगा। तो नेक्स्ट तीसरा पॉइंट आता है वो है कि कुछ ना कुछ उसको नया नया सिखाना चाहिए। Dog को कभी भी ऐसा खाली बैठ रहा है तो थोड़ा सा ऐसा आप कुछ ना कुछ उसको एक्टिविटी ज़रूर से करानी चाहिए। कभी ये लेके आया, कभी थैली पकड़ना सिखाना चाहिए, कभी पेपर लाना सिखाना चाहिए, कभी कभार उसको झाड़ू वगैरह ऐसा सब कुछ छोटी मोटी एक्टिविटी उसको करानी चाहिए, जिसके कारण आपका dog कुछ ना कुछ नई नई एक्टिविटी करता रहेगा और आपका dog काफ़ी ज़्यादा स्मार्ट होता जाएगा धीरे धीरे। फिर आप देखोगे कि वो खुद ना खुद ही कुछ ना कुछ नई नई एक्टिविटी करता रहेगा और सबको इम्प्रेस करता रहेगा। अपने dog को ज़रूर से वॉच dog ज़रूर से बना के रखिएगा। आप चाहे तो गार्ड dog भी बना सकते हो। वॉच dog ऐसा कि घर में अगर कोई आ रहा है तो एटलीस्ट बाहर करके आपको ज़रूर से बताए, नहीं तो ऐसा नहीं खाना खा के दिन भर सोता रहा है, ऐसा नहीं। आपको उसको कुछ ना कुछ वॉच dog, कुछ ना कुछ एक्टिविटी उसके साथ ज़रूर से करवानी है। कभी कभार बाहर कराना सिखाना चाहिए, जैसे घर में कोई आता है तो एटलीस्ट वॉच करके आपको बताए, जिसके कारण कोई भी बोलेगी कि हाँ आपका dog काफ़ी ज़्यादा काम का है। इस तरह से dog होना चाहिए। अगर कुछ ना कुछ अगर रात को भी सोता है, कोई आता है, कोई वो दरवाज़ा खटखटाता है तो आपका dog तुरंत ही उठना चाहिए और उसके ऊपर रिस्पॉन्स कर देना चाहिए, तो वो काफ़ी ज़्यादा सही रहता है। नहीं तो कोई आता है आपका dog सोता ही रहता है और कुछ का एक्टिविटी नहीं करता, तो वो उसके लिए आपको उसको ट्रेनिंग और सोशलाइज ज़रूर से करना है। जो चौथा पॉइंट आता है वो है कि आप अपने dog के साथ कुछ ना कुछ वीडियो बना सकते हैं, रील्स बना सकते हैं, शॉर्ट्स बना सकते हैं, कुछ व्लॉग बना सकते हैं। ऐसा आप कर सकते हैं जिसके कारण आपका dog भी फेमस होगा, कुछ अर्निंग भी आएगी और आपको काफ़ी ज़्यादा फायदा भी होगा। तो इससे आपका dog काफ़ी ज़्यादा फेमस भी होगा, घर पे और आजू बाजू वाले भी देखेंगे तो बोलेंगे कि आपका dog काफ़ी ज़्यादा स्मार्ट है, सही है और कुछ ना कुछ dog का जो काम है वो धीरे धीरे जो हो रहा है। जो पांचवा पॉइंट आता है गाइस वो काफ़ी ज़्यादा मेन होता है कि केयर करना। आप अपनी dog की केयर ज़रूर से करना चाहिए, उसको काफ़ी ज़्यादा सुंदर दिखना चाहिए। ऐसा नहीं कि dog के बाल कहीं जा रहे हैं, उसका मुंह साफ नहीं है, कुछ खा रहा है उसके मुंह पे सब कुछ लगा है, ऐसा नहीं। Dog को काफ़ी ज़्यादा उसके बाल अच्छे से होने चाहिए, मेंटेन रहना चाहिए, dog का मुंह अच्छा साफ सुथरा होना चाहिए, रेगुलर उसको अच्छा खासा नहलाना चाहिए, जिसके कारण काफ़ी ज़्यादा सुंदर रहे, उसके शरीर से बैड स्मेल नहीं आना चाहिए। वो सब कुछ आपको ध्यान से रखना है तो काफ़ी dog आपका अच्छा रहेगा। तो ये सारे जो पॉइंट है आप इसको ध्यान दे सकते हो और अपने dog को काफ़ी ज़्यादा स्मार्ट और अच्छा बना सकते हैं। आप आपका dog ही आपको इम्प्रेस करेगा और बाकी लोगों को भी काफ़ी ज़्यादा इम्प्रेस करने में आपकी हेल्प करेगा, जिसके कारण उनको भी एक अच्छा पेट पेरेंट्स की पता चलेगा कि dog पेरेंट्स कैसे होते हैं, किस तरह से dog को रखना चाहिए, किस तरह से केयर करनी चाहिए और dog से भी किस तरह से उसका काम करना चाहिए, जिसके कारण dog भी अच्छा रहेगा, उसका शरीर हेल्दी रहेगा कुछ ना कुछ एक्टिविटी करके, और आपको भी आपके घर में जो dog होता है वो काफ़ी ज़्यादा अच्छे से काम करने लगेगा। तो गाइस आशा करता हूँ आपको वीडियो अच्छी लगी तो लाइक शेयर जरूर करना, चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब जरूर से करना।
तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you for watching.